मध्य प्रदेश विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह ने कहा कि केंद्रीय कपड़ा मंत्री Smriti Irani का उमरिया जिले में व्यावसायिक उपयोग के लिए जमीन खरीदना और उसके अलावा सरकारी स्कूल की जमीन पर भी कब्जा कर लेना शर्मनाक कृत्य है। सिंह ने गुरुवार को एक बयान जारी कर कहा कि मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan ने राज्य को दिल्ली के भाजपा नेताओं का चारागाह बना दिया है। ये नेता मुख्यमंत्री की राजनीतिक मजबूरियों का फायदा उठा रहे हैं। नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि व्यापम जैसे घोटालों में संलिप्त मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan खुद को बचाने और प्रधानमंत्री के करीबी भाजपा नेताओं को उपकृत करने में लगे हैं। इसके लिए वे सारे नियम कायदे ताक पर रखकर सरकारी मदद कर रहे हैं। उन्होंने Smriti Irani के राजनीतिक कद को देखते हुए उन्हें केवल जमीन आवंटित नहीं की है, बल्कि उन्हें स्कूल की जमीन पर भी कब्जा करने की खुली छूट दे दी। नेता प्रतिपक्ष सिंह ने कहा कि मुख्यमंत्री एक ओर स्वर्णिम मध्य प्रदेश विकसित मध्य प्रदेश बनाने का दावा कर रहे हैं और दूसरी ओर अपने आकाओं को प्रदेश में खुली लूट करने की छूट दे रहे हैं। ज्ञात हो कि केंद्रीय कपड़ा मंत्री Smriti Irani के पति जुबिन फरदून ईरानी की कंपनी ने उमरिया जिले में एक जमीन खरीदी है। आरोप लगा है कि जुबिन ने उस जमीन से लगती सरकारी स्कूल की जमीन पर भी कब्जा कर जबरन लोहे की फेंसिंग लगवा दी है। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, सबसे जरूरी बात, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को अभी दबाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।